हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है INDIA EDUCATION HUB के यूट्यूब चैनल पर। मैं दीपशिखा आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। यहाँ पर आपको डेली अपडेट दी जाती है एजुकेशन से रिलेटेड, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड। और आजकल जैसा कि आपको पता ही है, बारहवीं बोर्ड की रिज़ल्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है आपके अपडेट हमने आपको दिए हैं। तो इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जहां पर आपको तुरंत अपडेट दी जाती है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों डीयू की एडमिशन प्रोसेस को लेकर। जी हाँ, यहाँ पर जो है पूरा प्रोसेस आपको बताया जाएगा कि कब से आपकी ये रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया स्टार्ट हो रही है। डीयू ने इस बार फैसला ले लिया है कि वो किस तरह से एग्जाम कराएगा। तो आगे की न्यूज़ देखने के लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए ध्यान से सुनें। दिल्ली विश्वविद्यालय के स्नातक स्तर पर पाठ्यक्रमों में प्रवेश हमेशा से बारहवीं कक्षा के प्राप्त अंकों के आधार पर दिए जाते थे। अगर आपको पता है कि डीयू में एडमिशन कैसे होता है, तो हर साल आपका मेरिट बेस्ड जो कहते हैं, ट्वेल्थ के बेस पर आपका एडमिशन होता था। इस साल भी कोरोना महामारी को देखते हुए मेरिट के आधार पर यह दाखिला लिया जाएगा। मतलब जो भी हमारे स्टूडेंट्स अगर आप जो है यहाँ पर फॉर्म भरना चाहते थे तो आप जान लीजिए इस बार आपका जो एडमिशन मेरिट बेस्ड ही होगा, ना कि सी you C E T मतलब कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। इसमें लेकर स्टूडेंट्स में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न था कि कौन से एग्ज़ाम होंगे इस बार, सी you C T होगा या फिर नहीं होगा। पर दोस्तों कोरोना के चलते इस बार डीयू ने अपना फैसला बता दिया है कि वो मेरिट पर ही दाखिला लेगा। ट्वेल्थ की जितने भी आपके आएंगे उसके आधार पर आपका दाखिला लिया जाएगा। यह जानकारी दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति पीसी जोशी ने न्यूज़ एजेंसी एनआई को दी। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ट्वीट। देखिए, हम आपको कोई भी चीज़ बताते हैं उसके साथ जो भी उसके तथ्य रहते हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। कोई यहाँ पर फेक न्यूज़ नहीं दी जाती है, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपसे सबसे सब सटीक अपडेट दी जाती है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं एडमिशन का प्रोसेस डेट क्या है। तो यहाँ पर 15 जुलाई माना जा रहा है कि 15 जुलाई के आसपास दाखिले की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। सभी बोर्ड, राज्य और सीबीएसई के छात्रों को समान महत्व दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि बोर्ड के नतीजे घोषित होते ही प्रवेश प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी, क्योंकि पहले आपके बोर्ड के जितने भी आपने मार्क्स स्कोर किए होंगे परसेंटेज के हिसाब से, तो इसीलिए पहले आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के नतीजे घोषित होंगे, उसके बाद आपकी प्रवेश प्रक्रिया भी शुरू कर दी जाएगी। और इसी में आगे बढ़ते हुए यहाँ पर लिखा हुआ है कि भविष्य में आपका जो है सी you C T exam होगा। मतलब इस बार तो आपका कोविड के चलते मेरिट बेस्ड एंट्रेंस होगा, बट उसके बाद से जब स्थिति एकदम अच्छी हो जाएगी, सामान्य हो जाएगी, तो C U C T exam conduct कराया जाएगा। तो इसी तरह से दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम आपको तरह-तरह जो भी अपडेट आती है एजुकेशन से रिलेटेड वो आपको प्रोवाइड कराएंगे। धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।